तो गाइस देखिए, आज मैं बता रही हूँ कैसे आप अपने लॉन्ग स्ट्रेट हेयर पे ऐसे कर्ल अचीव कर सकते हैं। तो चलो, मेरे देखिए बेटी के बहुत लंबे हेयर हैं तो मैं आपको दिखाऊँगी कैसे हम इसे कर्ल करेंगे। देखिए, मैं आपको इसके लॉन्ग हेयर दिखाने की बार बार कोशिश कर रही हूँ कि कैमरे में आए हैं कि नहीं, बट आ रहे हैं। तो अभी हम थोड़ी देर में मैं दिखाऊँगी हमने कैसे कर्ल डालने हैं। हाय गाइस, देखिए हमारे घर के बाहर कितने अच्छे प्लांट लगे हैं। तो गाइस अब मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करूँगी वो है हम कैसे नेचुरल तरीके से अपने हेयर, जिसके लॉन्ग हेयर हैं, उस पे हम कर्ल कैसे डाल सकते हैं, कैसे उसे स्टाइल कर सकते हैं बिना हीट के, बिना curling आयरन के। तो मैं, मेरी बेटी के हेयर बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं, तो मैं जब भी कोशिश करती हूँ उसे curling आयरन करने की तो उतने अच्छे कर्ल नहीं पड़ते, तो इसलिए मैंने दे कभी कभी उसके ये मेथड यूज़ कर लेती हूँ। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो ये वीडियो में आपको मैं ये दिखाऊँगी कि लॉन्ग हेयर पे कैसे हमने कर्ल अचीव करने हैं जो आपके हेयर अच्छे लग सकें पार्टी में या कोई फ़ंक्शन में आपने करने हो, तो बहुत ही आसान तरीका है गाइस, तो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलो गाइस शुरू करते हैं। जहाँ पे आपने थ्री स्ट्रैंड ले लेने हैं हेयर के, तो उसकी चोटी बना लेनी है जो सबको आती ही है, बहुत इजी है। तो ऐसे आपने पूरे हेड की चोटी बना लेनी है और पूरी सारा कोई भी जगह नहीं छूटे, सब चोटियाँ बननी चाहिए। पूरे लॉन्ग हेयर है, टाइम लगेगा। मैंने तो दो तीन ही दिखाई है आपको, बाकी तो उसने खुद की थी। मेरे से तो इतनी <laughs> पेशेंस नहीं है कि इतनी कर सकूँ। उधर रेवन लगी हुई है मेरी बेटी, तो मुझसे हंस रही थी, मम्मी आपकी जो आर्म है कितनी मोटी लग रही है। तो बट मैं लगी हुई हूँ यहाँ पूरा उसकी ब्रेड करने। आपने अच्छे से छोटी गूंद लेनी है, थ्री थ्री स्ट्रैंड लेकर, जैसे जे हमारी होती है यूजुअल हम करते हैं, सबको आती है गाइस, बहुत ही इजी है, तो इसमें कोई भी बड़ा काम नहीं है। तो यहाँ मैं बोल रही हूँ कि मैंने बहुत तरीके देखे हैं इसके यूज़ करके, लेकिन कोई भी कर्ल नहीं पड़ता, टिकते नहीं इतने लंबो हेयर पे। या ये मैं मोटी की बात हो रही है, इतनी खुश हूँ मैं। ओ रेवन भी सब्जियाँ के आसपास मंडरा रही है, वाटरमेलन खाना है इससे। पर चलो हम आ जाते हैं हमारी हेयर स्टाइल पे। देखिए तो वो लगी हुई है, रेवन को लगने दो, उसे इग्नोर करो। तो यहाँ गाइस आपने जैसे मैंने पहले बताया ऐसे छोटी कर लेनी है और पूरी ओवरनाइट इसे रखना है। तो इसका मेन की है कि हम इसे पूरी ਚੰਗੀ तरह एवरीवेयर सारी चोटियाँ बनाकर ओवरनाइट छोड़ेंगे। तो धीरे धीरे आपने ऐसे देखो जैसे मैं कर रही हूँ, जिनको नहीं भी आता बेटियों को सीखना है तो ऐसे देखिए सब चोटियाँ हो गई थी तो मैंने ओवरनाइट रखी थी सुबह, तो मैंने कहा चलो मुझे थोड़ी वीडियो बनाने दो, थोड़ा दिखाओ, तो ये खोल रही थी। तो फिर मैंने आ, आपके साथ शेयर करने के लिए तो मैंने क्या दिखाओ। अब ऐसे जब खोल जाते हैं तो आप ऐसे कर्ल अचीव कर लेते हैं। गाइस देखिए दिखाती हूँ अभी। पहले देखिए ये सब चोटियाँ की सारी रात ओवरनाइट, सुबह खोली तो आपको ऐसे कर्ल मिल जाएंगे। तो गाइज़ अगर आप इसे ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रखना चाहते हैं तो आप ज़रूर से इनमें स्प्रे या जेल या कोई भी ऐसे प्रोडक्ट है आपको लीव कंडीशन ज़रूर लाएं ताकि जो आपके कर्ल्स टिके रहें, नहीं तो जो निकल जाएंगे अगर आपके इस पर कुछ अप्लाई नहीं करेंगे इसलिए। तो यहाँ ऐसे देखिए मैंने थोड़ी सी यहाँ भी क्लिप ऐड की है कि ऐसे टाइम लगता है, धीरे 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 सारी चोटियाँ खोलो। गाइस लंबे हेयर हैं तो आपको थोड़ा पेशेंस से काम लेना पड़ेगा खोलने का और चोटियाँ बनाने का। तो उसके बाद जो रिज़ल्ट मिलता है वो आपके सामने ही है। तो बाद में थोड़ी स्प्रे आपको जैसे बोला जेल जो होल्ड करने के लिए कर्ल होल्डर जो भी है तो वो ज़रूर अप्लाई करें। गाइस मैं बहुत बार इसके लिए यूज़ किए हैं मैंने तरह तरह के curling iron, but जैसे ये चाहती थी मैं इतने कर्ल नहीं डाल पाती थी, बस छोटे नीचे नीचे बालों में ही आ, होते थे तो हमेशा ऐसे रहता था। तो हम अब ये कभी कभी ऐसे ट्राई कर लेती है तो मैंने कहा चलो मैं भी वीडियो बनाकर दिखाती हूँ। तो देखिए गाइस यहाँ पे कितने अच्छे कर्ल पड़ गए, तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। Bye bye.